लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकुन को प्रेस करें कोई लेटेस्ट इन आपडेव सक्तालो फ्रेस लिए लुग्डेव इन प्रेस ऑंपडेस्ट करें इन ख्रेस्ट करें लिएग में अल्ट्स करें अल्ट्रा चनल्स करें अल्ट्स हुआ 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 है हुआ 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 है मेरे दर्द को तेरे सवाद कौन सुनने वाला है मैं भी यही सोचा करते हूँ कब तक हमें यूही मायूस रहना पड़ेगा जब तक खुदा की सारी खुदाई को अपना न बना दो मैंने आदम की उलाद को अपना गुलाम बनाने की कस्म खा रखी कस्म? कस्म तो मैंने भी खा रखी है इस फ्लीज के कयामत तक में हर इंसान को तुम से बचाने की कोशिश जारी रखोगी नेकी मेरे अपा जान का इहत्राम कर वरना ये मुझे जला कर राख कर देगा जलाना अगर इसकी सिफ़त है तो हर आग में पूरा उतरना मेरी सिफ़त है रहने दे शेखी ये देख मेरा दाया पहले जो अब भी तेरे लिए मैंने खाली रखा जब आदम की सारी उलाद मेरे बस में हो जाएगी तो तेरा मुकाम यहां हो तेरी यडाई पहर की हुपूमत मेरे परवर्दिगार एक निगाह करम पे कुर्बान है परवर्दिगार नेकी पहचानते हो इने ये वही आत्म दौला है जो कभी खुदा का नेक बंदा था और आज प्लीस का गुलाम है और मेरे गुलामों की तादाद बढ़ाने में तिन्राथ मस्रूफ रहता है जायद में भी पैजालती हो शैदाना सिनोबस और उसकी मलिका गुल जो एक दूसरे से बें तहा महबत करते हैं लेकिन मेरी वज़ा से इस दिन्राथ चुदाई की आग में जला करते हैं तो एक दिन ऐसा आएगा कि मायूसियों से तंग आकर उना की गार में गर जाएंगे और मेरे बंदे बन जाएंगे यह जहदानी महरंगे जिसको जकडने कलिए मैंने फॉलादी जाल बिशा रखा है इबलीस तेरे इरादे खतर ना मगर यह देखो तेरे फॉलादी जाल कोकट्य धागे की तरह तोर ठेकने वाला भी मौजूद है शहदा बदर हाहाहाहा एक मामूली इंसन इबलीस से टक कर लेगा क्यों नहीं जानते हो इस पर किसका साया है किसका एक ऐसी मुहबबत का जो साथ आसमानों की उंजाई से भी बिलंग है कौन है बदर की माब जिसकी मुहबबत इसे हर बुराई से मैफूद रखेगी हाहाहाहाह गुरूर न करे ब्लीस अभी आसमानों दौला से शहजादे बदर का मुकादला होगा बदर? उसको तो उसके माबापने डर की वज़ा से कायद कर रखा है वो महरंगेज से कैसे मिल सकता है सच्की मुहबबत करने वाले जब कदम उठाते हैं तो रास्ते के पहाण और पत्थर की दिवारे रेत के पहाण और दिवारे बन जाती है बड़े खुशी की बाद है आने दो बदर की कुल महरंगेज और बदर अगर इन में से कोई एक भी बेरा बंदा बन गया फिर भी मेरी ही जीत है कहा एक मिट्टी का पुतलब बदर और कहा एक आग का शोला इबलीस खोलो दर्वादा खोलो दर्वादा नहीं खुलेगा यह आपके बाप ने बन किया है मैं कर दो क्यों नहीं होगा खोलो दर्वादा खोलो दुन्या मुझे नमक हलाल करके फुकारती है मैं नमक हरामी नहीं कर सकता भी खोलो बाद अच्छा मत खोलो और तो नमक हलाल बहार आकर सबसे पहले मैं तेरी कज़र मरोंगा तुम्हों क्या में दूर्पीता में ता समझते हो मैं कहले तुम्हा इतना कमजोर नहीं कि इस कमरे की चार जिवारी मेरे रास्ते में हैल हो सके मेरे सब्रों को जादा ना आजमाओ वरना खिर्की से कुद जाऊंगा किर्की से किर्की से नवा गलाल क्या कर रहा हो खुद पैरा दे रहा हूँ बदर ने निकलने की तो कोशिश नहीं थी खुदूर कौंसा जानवर है जो पिंजरे में पर नहीं मारता तो तुम्हें डर के दर्वादा तो नहीं खोल दिया देखिए हुदूर दर्वादा बंद है मेरे होते वे आप से भी नहीं खोल सकता क्या बक्ते हो बक्ता नहीं हुदूर मैं आपको सब्जा रहा हूँ कि जो दर्वादा बेटे से नहीं खोल सकता वो बाप से भी नहीं खोल सकता दर्वाजा कहलो, दर्वाजा कुलो in वर हम शक供ोरोगी यह कुलाल लेकर इलमगाने के लुटहें होते हुटे होते हो पाद पनाटा होते हैं। इसलिए नेक्षोला आ बомеकंप अने कुले स्वारो चुछने करता वाम तुमशत टांधा नहीं है? आपका प्लाम हूँ, मैं आपका दोस्त हूँ, मैं आपका राजदार हूँ, मैं आपका आका हूँ सुका मैं तो आ आपको आपका बेटा है यहाँ असंचा ओ पर्या देटाना के से रख़ेड़ा, जैजाबदल रहे है क्याronics यहाँ ? हूव Э्हेosh मैंनुकिक जैजार क्या ढूंड रहा हूँ तुरी नहीं शकार मैं तर शेदादे को ढूंड रहा हूँ क्या मक्की बनकर दीवा चिपक जाएगा यो पर लगाकर खिर्की से बायर फूर्र करके उड़ जाएगा इसे फूर्र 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 ऐहूँ खिर्की शेदा बदर शकत छे-दधा, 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 शे-दधा बदर, नहीं, यही नहीं हो सकता, बाश्यसालामर, बाश्यसालामर, यहां पना, ओ मिल गया. कहा है? ना आस्मान पे ना जमीन पे, ना घोड़े के दीन पे, फिर कहा है? आप आएए मेरा टार्स्था, मेरी को. कि मेरा दिमाग नहीं का कहा है यह वड़र वाप दाओ पदर ना जा वड़र तेरी माच इस पर बाँ आजा वेफ़र आजा पुर जह कहेगा वहीं से शादी कर दो अगर यही बाख है तो नहों चाही से मीरी शाधि कर दो, माउ यह नाम किन है टतो मेरा उपर आना मी नाम किन है, माउ मेरे बसर्, मेरी लाज़ पुर पाहूज़ का मुस्ता किन रही जटाखD को देखो शाजा देखो जा रहे हैं पुट्रों कहें का ये सब तेरी बेखुफी का नतीजा है लेकिन आली जा ये घुलाम तो कुट्टे की तरह द्रमाजे पहरा दे रहा था इस खिर्की के लिए भी एक नमर हलाल की जुरू था है बड़ा बेखुफ है ठीक है उसे बुद्धु कौन का है जो दर्वाजा छोड़कर खिर्की में से बाहर कूट पड़ा तो अब क्या किया जाए आली जा मैं बुद्धु हूँ गंचकर हूँ गदा हूँ उसके साथ साथ नमक हलाल भी हूँ मैं किसम खाता हूँ कि जब तक शहजादे बड़ को वापस नहीं लाओंगा तब तक मैं हुका नहीं प्यूंगा पत्ते नहीं खेलूंगा और साथ साथ मेरा सोना बन, मेरा उठना बन, मेरा जागना बन, मेरा घाना बन, मेरा पीना बन, मेरा नाना बन तो फॉरंट जाओ और बदर का पीछा करो और उसको जल्दी वापस लाओ वन्ना तुम्हारी बत्वात भी बंद हो जाएगी हमेशा के लिए आली जा, मैं अपनी माँ से पहले मिलनू, फिर जाओंगा भाईयो, बाशा सलामत से कह देना, कि मैं शेजादा बदर को वापस लेकर याओंगा और मेरे मौलवी साथ से कहना, कि तुम्हारा नमक हलाल, तुम्हारी हर एक बात मानेगा और मेरी मा से कह देना कि तुम्हारा बेटा जरूर वापस आएगा दरो दीवार पे हसरत की नदर रखते हैं खुश रहो एले सफर हम तो वतन करते हैं लाओ मेरी तलवार सब्सक्षाइब एले साफ्ड़ पियाा थाएब भीवादा सब्सक्षाइब व्यादाइब भीवादा नदर्वादा जपोजाब पनुछूश्ड़ का फे आपनुछ इस जबैं। आप घोड़े पर जाने वाले सरकार दिलाता क्यों है तरा यहाँ है यहाँ है यहाँ है जाए वापस आईए ना मुझे आपस कुछ कहना है मैं जानता हूं तुक जाने वाले नीचे आप अप देख सरकार बोला ले आप जाब आप जाबाद शैदादे हुदूर घर चलिए आपकी माँ आपका रास्ता देखती होगी यहाँ कि अब आपकी का रास्ता भूल चुकी नमक हलाल जो साथ है मैं आपकी लाठी बनूगा चलिए दिलाठी की कोई ज़रूरत नहीं आखें न निकालिए नहीं तो गष्री बना के सट में रख लूँगा आपका नमक बगता है मैं आपसे पलभर के लिए भी जुदा नहीं हुना तो चल मेरे साथ कोरिस्तान अच्छी वाद है चलिए अब गदे कोरिस्तान चलिए आका तारीकी के शैंशा जादूगरों के बाद्शा शाहे अबलीज क्यों याद किया गया है मेरे मालिक मेरी अकल जुकर में कुछ नहीं आता कुल मुद्ध हुई मेरे हाथ से निकल गई ये तरी अपनी ही गलती का नतीजा है मगर मेरंगेद अभी बाकी है मैं उसे खूनी बनाने की तरगीब देता हूँ वो जरूर आपकी गुलाम बन जाएगा मगर आप इस हर्से में मुझे खयात जावदा का राज बतला दीजिए मेरे मालिक ये नामुम्किन है अपने ही खून से लिखे हुए दस्तावेश को न भूल था फिलफाज में लिखा है जब तक तु मेरंगेद को नेकी की तरफ से हटा कर मेरा गुलाम न बना देगा मैंने कोशिच में कभी कमी नहीं कि मुझे तेरी काम्याबी से वास्ता है कोशिच से नहीं अगर तु नाकाम रहा तो हमेशा ही नाकामी के आग में जलता रहेगा नहीं यहीं नाकामी का ख्याल मुझे दिन रात साम की तरह डस रहा है मुझे कोई ऐसी तरकी बतलाई जिससे मेहरंगेद अपने पाक हाथ किसी के खून से रंग डाड़े बेवकूफ मैंने तुम्हे कई बार कहा है सिर्फ एक चीज की इबलीस में कमी है ना परवर्दिगार की बजाए वो फुद दो जहां का मालिक होता हूँ ना मैं किसी की उबता बता सकता हूँ ना अन्जाम का पता दे सकता हूँ सुनिए मेरे मालक ठेरिये मेरे आका पुराम को युमायूस ना कीजिए कुछ मेरी भी सुनते जाएए मेरे आका जिसके होटों से हंती आपों से खुशी और चेहरे से रॉनक उड़ जाए उसे शेदादी नहीं कहिए ना जाने मुझे क्या हो गया है मेरे दिल क्यों उड़ता रहता है दिल, नुमारे सीने में दिल ही कहा। तुम्हारा दिल तो हमेशा अपनी भेन गुल के पास रहता है। जिसके किसी कंवक्त जादूगर ने जादू का रखा है। गुल मेरी जिंदगी है। गुल को जादूगर की चैट से चुड़ाने के लिए तुम्हे हमेशा मेरे हर इशारे पे गर्दम जुकानी पड़ेगी। मैंने कब इंकार किया है। मगर गुल कब तक उसके कायद में रहेगी। जब तब तुमारे हाथ किसी के खुन से नहीं रंगे जादूगर। बोलो, गुल के लिए खुनी बनोगी। वनना गुल का चिराग जिन्दगी हमेशा के लिए गुल हो जाएगा। नहीं ऐसा नकाये। तो पर हाँ कहदो। कहदो तुम खुनी बनोगी। कहदो तुम खुन करोगी। तुम्हे खुनी बनना पड़ेगा। तुम्हे खुन करना पड़ेगा महरंगेश अपनी अधीद बहन गुल के लिए। ओ, क्या करूँ। एक तरफ बहन की महबत, और दूसरी तरफ ख़ुब खुदा। हर खास और आम को यह एलान सुनाया जाता है कि शाह द्वक्त पुलंद की दुगतर नीकफ़त शहज़ादी मेर अंगेश की शादी उस नौज़ान शहज़ादे से हो सकती है जो स्वालों का जवाब डेगा अ सवालों का जवाब देगा जो सियावब Лशाय करें बतार जन्तावान सिन्दगी भर उनकी एकायद में रहेगा वहुत में सुल्तान इपन सुल्तान शाहे कोरिस्तान एक और इस्तान सुना आपने एहलान मैं तो अब भी कैसा हूंगी चलो घर चले जबम्मादा दिन वहाँ पहले करता हूं यहां तो ऩॉर भर तैद है इसलिए तो यह परेस्तान है सबरस्तान है आप नहीं चलते मैं, तो चला मेरी मा के हाँ तुम तो मा के पास जा रहे थे न? मुझे अभी याद आ गया मैं आपका नमक हलाल हूँ न? खुशा मरीच, शर्वत कीजिये बहुत प्यास लगीजे बहुत ना, आई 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 या जे आई आई तक्रीज रदिये अपको प्यास याए है हाँ बाटना है लीजिये लीजिये पीजिये ओख नुश कीजिये अब? बुलिस्तान का शर्वत हाँ हाँ हमने क्या गुना किया है आप सब का शुक्रिया अगर љकर शुक्रिया उल्स क्या कुछ नहीं है अगर हमको शर्वत नहीं पिलते तो मती का खेर को मती का खेर को किती के आ मिठी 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 बाते करती है मेरे मौलवी साथ देंसे इसी बाते किया कर्चे थे नमक हलाल कभी जूट नहीं बोलता जरा आप यहां आईए ठीए, आपकी बाते मीठी आपका नाम भी मीठा होगा आपका मीठा नाम क्या है? दिल आराम बस, बस दिल को आराम हो गया बस दिल आराम होगा जराम बस देख देख रिख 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 आप मीठी आपकी बाते मीठी आपका नाम मीठा हाई, आप मीठा मीठा गाना भी गालेती होगी हा? जी, कुछ यूइँ सा यूइँ सा? आप मीठा मीठा नाज भी कर लेती ह случа Devi कुछ यूइसा यूइसा आपके इस यूइसा यूइसा ने तो मुझे कुछ यूइसा ही बना दिया है फिर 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 बोला फिर पक्तमी गदा है यह गदा आप किझ भास समझता है ये गदा दुनिया भर की जबान समझता है ये गदा मुझसे भी समयतार गदा है लेकिन बहुत वफादार गदा है वफादार? हाँ, जब मैं कोहस्तार की सफ़र के लिए निकला तो मेरी माने कहा के बेटा, महा की लड़किया खुशोट लड़कों पर जाजू करती है यानि मुझसे से लड़कों पर शाजी करती है इसलिए ये गदा मेरे साथ साथ आता है जब मैं किसी लड़की से बात ये करता हूँ तो ये पाक पाक उसकी जबान में आवाज देता है तो ये कुछ करता नहीं, ये मुझे दरसर्श फरमाजता है चल अभी जब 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 बात करते है किसकी चुगली खाई जा रही? जी, चुगली नहीं चुगली तो सबसपरी का हुस्म खा रहा है मीठा गाती है, मीठा नाश्ती है एमे के चिए एकी लाक्ट एकी? अऎताले तो एकी घए, इजामे बाहीं, ओड़। एकिंदाओा जाईमे, पका खब। सुनो जी, सुनो जानी सुनो जी, सुनो जानी ये दुनिया दिवानी है जो दिल मेह कर, न दुनिया से जड़, जवानी अन जानी है सुनो जी, सुनो जानी सुनो जी, सुनो जानी ये दुनिया दिवानी है जो दिल मेह कर, न दुनिया से जड़, जवानी अन जानी है सुनो जी, सुनो जानी मेरी जरकार आई है तहार को हम बार बार तुछ पिंसार हूँ, मैं तेरी बीमार हूँ मेरी जरकार आई है तहार को हम बार बार तुछ पिंसार हूँ, मैं तेरी बीमार हूँ नई है पहचान नई है अर्मान ये दुनिया पुरानी है सुनो जी सुनो जानी, सुनो जी सुनो जानी ये दुनिया दिवानी है जो दिल मेहकर न दुनिया से जड़ जवानी अनजानी सुनो जी सुनो जानी, सुनो जी सुनो जानी हुआ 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 है तेरे पुर्बाद, मेर ऐमान, मेरे दिल जान, तेरे मश्बूर हुआ हुआ है पड़े हुआ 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 हो जिन मेरे दिल में ये दुनिया फानी है सुनो जी सुनो जानी जी दुनिया दिवानी है चो दिल में हकर न दुनिया से कर जवानी हन जानी क्या खूब नार्टी है वह वा, सुभान अल्ला, क्या चलती फिरती क्यामत हो जरा ठेरो तुझ सही जाने मन, हम भी हैं तेरे चाहने वालों में सरकार इन सफेद बालन की इज़्दत रखनी जिये हाँ, ये क्या कम इज़्दत है कि मैं कोहरिस्तान के वजीर आजम आस्ति दौला कस्ति पे सारार जंग जमाल अदीन खाकानी खान बाकिर खान, आप ख़पा नहोईए जाएए, चुछो, ये ना भूलिये कि एक औरत को सताने का नतिजा बुरा होता है नमक हलाल कभी जूट नहीं बोलता नमक हलाल ये जमाल अदिन बाकिर खानी इंसान है या हैवान है छोड़ बीदी जी छोड़ दी जी, ये आपको जेब भूही देता अरे दीवानी जमाल अदिन को कौन सी ऐसी चीज़ है जो जेब नहीं देती हाँ शेगल मैंने कहा हज़ूर को घुसा ना आए तो कुछ अर्ज करू कौन हो तुम क्या कहना चाहते हो ये शान हो शौकत ये लशकर चिपाही और आपके हाथ में ये नाज़क कलाई देखते ही मैंने समझ लिया कि आप जरूर कोई खानदानी बड़े बत्तमीज मालूम होते हो तमीज अजी तमीज तो कोई आप से चीखे देखी ना किस अंदाज से इस नाज़क बदन को आपने अपनी तरफ खीच लिया शेर दिली की कसम मैं क्या ये तमाम लोग आपकी तमीज देकर हरसे चुप बैठे हैं देखे ना देखे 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 तुम्हारी इस घुस्ताखी का मतलब क्या है अब भी नहीं समझे जाने दीजे इने अब भी शक की नजर से देख रहे हूं शेर दिल मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूं दुश्मन नहीं तुम दुश्मने जाहो अब बगलो जेखे अब तुम्हारी जनर से नहीं है अब दुश्मन नहीं शुश्मन क्या हो अब तब खेश्ची जो भी जमाल के मूँ लगता है उससे मूँ की खानी पड़ती है शेर दिल जबा के तो शेर हो सिर्फ शर्म की कमी है जमाल बाखिर खानी फिर शर्मी के गोल कप्पे मेरे साथ नड़ अप तो खा बखा ही करतुम प सही है हरे latुमोवार्प्ने दिलुमकी दिलुमगी है का बार्प्यकी का बार्प्ने है जरी खीजी खिरतुमक्पधî हुआछ's हुआ 온 मेरे हुआ हुआ हीयो फैक हुआ हुआ प्रशुआ, आरे चाथ चाथ, चाथ, रखरवाई शीपी जी ओ, जी ओ मेरे शेर दिल, जी ओ मेरे शेर तुमने ये क्या कहतिया, मेनी मा भी यही कहती थी कि निमक खलाल तेरा बाप भी शेर था, तेरा दादा भी शेर था, तू भी शेर है इसके बाद हमारे दोनों की छोटे-छोटे शेर हटो ना, मगर आप अपने दोस्त की मदद को तो गाईए ना ठीका, नहीं नहीं, दोस्त की मदद की ज़रूरत नहीं वो अपना समा लेता है, तुमको देखना है? आये बाई, आये! नवगराल! अरे! चलो, तुम्हारा वाकिल खान बुलाता है, वह पहला खान में, उठो! तरवार लड़ने आज, पहले सिखो हमते हो! मैंना कहता था, कि दिल आराम को जाने जोने में तुमारी भैतरी? हमारे सिखे सारा रजंग यहीं मौजूद है, अरे इंके कपड़े कराव हो गए! मैं क्या करता? औरत की बेबसी ने मुझे मजबूर कर दिया! हमारी वज़े से, पैरी औरत की वज़े से आपको तक्रीफ होई है! अब आप यहां से शौक शे तक्षीफ ले जाईए! जाईए! हालावर! मैं इसका बदला जुरूर लोगा! जानते हूं मैं कौन हूँ? वजीर आजम आपको दौला का सिपे सारा रिज़ंग जमार दिन, खाठानी, बागर खानी! मेरे पास खुस्विये के लिए अलफाद नहीं! आप लोगों ने तो कमाल खुर दी! आपने हमारा कमाल देखा ही का है, हम तो कमाल पे कमाल! जी कोई ऐसी जगा बताई जहां हम राध बसर करता है इसके लिए शुक्र नकरें, आपके लिए गरीब का गरीब खाना हादिर है हम आपके गरीब खाने को यतिम खाना समझ के रह जाएंगे क्या मैं अपने मुसिन का नाम दर्याब करता है आपके हमदर्दी हमें दास्ता कहने पर मजबूर करती है आईए तश्रीव में चलिए शेहदाद खुरूर मैंने आपका एक एक लख सुन लिया अब मेरी सुन आप अपने माबाप के पास वापस चले जाएए माबाप के पास वापस चले जाएए अरे यही तो मैं समझाते समझाते नमक हलाल से नमक अराम बन गया हूँ लेकिन मेरी कौन सुनता है नहीं हासन शाँ जब तक मैं महरन गेज को देख न लूँ घर हरगेज नहीं जाओंगा अगर मैं आपको शाजादी बिखा दूँ तो इनाम दीजीगा घुलाम हो जाओं दीदार का शौक इस हद तक बढ़ चुका है जैसे तुम्हारे दीदार का शौक मुझे है मैंने सोचा है गदे से फाइदा उठाया जाए क्या तुम मुझ से फाइदा उठाना चाबती हो अरे तुम तो नमक हलाल हो मेरे मौली साब भी यही कहा करते थे गदा लेकिन प्यास से मैं समझा शाथ तुम्हे मेरा पुराना नाम मालू हो गया है तुम सच मजगदे हैं तुम भी सच कहते हो दुमिया में जितने नमक हलाल है सब गदे गदे करतू रव घुम को यही हमारे आराम में खनद कौन हो तुम हता मौफ शर्जारी शहबा ये शाही तो तीर है बाजे बजाकर भीक मांगता है माई तेरी नगरी आबाद रहे एक बीश अश्रफिया आने दे माई एक बीश अश्रफिया माई अल्ला तुझे खुश रखे मेरे गदे की दुआले ओ इस पे मूपर रख तॉ यह तुम हम अबाद पुश माई बार तुम हुश्रा तुम है तो यह पूंग धने दू वुश वीश ! क्या हुआ हुआ है? क्या हुआ हुआ? क्या हुआ? कुछ नहीं कौन था? कोई नहीं कुछ? कुछ था शैजारे ताहब अब नीचे आये और हमारा मून इठा किजे नीचे आ रहा हूँ मगर तुम्हारे पास नहीं कहीं और? अरे अरे बहीं आ उस तरफ के ले गए अब क्या होगा? आप कोई क्या जाने? के वो हुसन का डाकू कौन था जो हुजूर का दिल और दिल का चैर सुराकर ले गया आज तबीयत कुछ ना साथ ही तुम सब चली जाओ खुदा खैर करे तेवर तीके हैं अब चुपने की कोई जरूरत नि मेरे सिवा तुम्हें और किसी ने नहीं दिखा आजा मैं कहती हूँ आजा कौन हो तुम क्यों आये हूँ मैं पूछती हूँ यहां क्यों आये हूँ इस सवाल का जवाब तो आज तक परवाना भी शमा को ना दे सका मेरी मानू अपनी जिन्दगी आज जियो बाग की आँख का नूर और मा के कलेजी की धंड़क बनकी जियो अज चले जाओ तो शमा से दूर रहते हैं उन्हें परवाने नहीं कुछ और कहते हैं क्यों अपनी जिन्दगी से दुश्मनी कर रहे हूँ मैं कहती हूँ जिस रास्ते से आए हूँ उसी रास्ते से पलच जाओ वरना वरना मेरी जान का खत्रा यही ना नहीं शेजादी यह ना मुमकिन है अगर मैने इस महताबी हुसन का जलवा ना देखा होता तो शयाद में वापस चला जागा मगर अब नहीं अगर मैने इन मासुन निगाओं में बसे रास्ते घम को ना देखा होता तो शयाद मैं चला जाता मगर अब नहीं मलका ए हुसन तुम्हारी दर्द भरी इलतजाश से मुझ पर यह रोशन हो गया कि तुम्हारी रग रग में रहम करम की कौसर दोड रही है मगर तुम्हारे सीने में घर रास चुपा हुआ और जब तो कुस रास को ना समाई लूँगा मैं चैंस नहीं बैठूँगा मैं तो तक्दीर के कलम से लिखा हुआ एक गलत हरख हुआ मगर तुम क्यों अपनी तक्दीर से दुश्मनी कर रहे हो बगायर कोशिश इंसान अपनी मंजले मक्सूद तक कभी नहीं पहुंच सकता और जब वहां पहुंच जाता तो तक्दीर लिखने वाला भी तक्दीर बदलने पर मजबूर हो जाता सब कहने की बाते हैं बने तक्दीर का लिखा कोई नहीं बदल सकता तो शयदा आस्मान हमें आस्माना चाहता हसीन आए मन मुझे सिम्तहा का मौका दो तो फिर कल दर्वाजर पर नकारा बजाने के लिए मैं हादर हो जाओंगा और उसके बाद चाहे मौत भी तुम लाक परस जियो नकारे के पास भी नचाना या अल्ला तेरा लाक लाक शुकर तुमें मेरी तकसीर माफ कर दी आज खुदी महताबी हुसन ने बादलों से निकल कर मुझे सर्फराज किया शायद को या रहा है जाये चले जाये खुदा के लिए इस वक चले जाये यहाँ से जाये ना जाये ना यमाल आ रहा है यमाल उसम अच्छीता मिल चुके तुम्हें मेरी कसम जाये ना जाये तसलिम बजा लाता हूँ शाजदी साहिबा अभी अभी मैंने किसी की आवाज सुनी जी हाँ मैंने अभी अभी पानी में एक साया देखा था मैं डर गई और और क्या हुआ मैंने उसे भगा दिया कैसे ऐसे यह मैंने क्या किया कोई हरज नहीं कभी-कभी ऐसे गलती हो जाती है इन आखों में है प्यार यू करलू उलुपत का इजहार तो बोलो क्या बुरा है अगर मैं कर दूँ साथ लिकार बनाओं मैं न तुम्हें दिलदार तो बोलो क्या पुरा है इन आखों में है प्यार तो कर लू उलुपत का इजहार तो बोलो क्या बुरा है तेरी गली के करके फेरे मेरे जूते गिस गए हाए गिस गए तेरी गली के करके फेरे मेरे जूते गिस गए हाए गिस गए किसमत की चपकी में आखे तेरे यर्मा पिस गए ओ पिस गए हम मर जाएं सरकार जो खाकर अब रू की कलवार तो बोलो क्या बुरा है अगर मैं करदू साथ लिकाच बनाओं मैंनत में लिकाच तो बोलो क्या बुरा है आप के साथ चले आये जी हमसे हो कई भूल कुम सकरे जो प्यार उसका हो जाए टपागुल निखाएं कहती हैं सरकाच जो हमसे कर दी दो समचाच तो बोलो क्या बुरा है अगर मैं करदू साथ लिकाच बनाओं मैंनत में दिलिदाच तो बोलो क्या बुरा है हम नहीं सुनने आये थे ये लंबी लंबी बाते हम नहीं सुनने आये थे ये लंबी लंबी बाते तुम ही बता दो तुम ही बता दो कैसे का तू लंबी लंबी राते फलक पे तादे दे शुमा चुगिन पे रहो एक दो तीन चार तो तो लो क्या पुरा है इन आखों में है प्यार जो करनू उलपत का इजहार तो बोलो क्या पुरा है अगर मैं गरदू साथ लिकार बनाओं मैंनत तुमें लिकार तो बोलो क्या पुरा है मेरे चाचा, मेरे भाई बड़ा काम की बात हो रही है थोड़ी देर के लिए कप्चू भाई क्या? अचू भाई? मेरे मतलब आप से नहीं है मैं इससे कह रहा हूँ खबान हो यह दिलाराम आप बड़ी अच्छी है आप यही बेखिए, मैं इससे मिल कर आता हूँ तुम घजे के बच्चे अरे घबाने की कोई बात नहीं ही तुम हम हाँ चिलाता है आखर गड़ा के गड़ा कितनी वतलब तुस्से कहा कि तुमाद आवास क्यों कर फूद आवास क्यों कर आईए, तुझे लड़के के बजाए लड़की दिख रही है अखर गड़ा है नहुत हमाखलाल गड़ा तुम मान गया दिलारम, मैं एक बात कहने मलता था बहुत देखे दिलारम तुम कितनी मीथी हो तुमारी बाते मीथे तुमारा नाच मीथा तुम्हेर गाणे मीठा थे, तुम्हारा हाथ मीठा। दिलः नाम ये दाडि काम। दिला नाम, दिला नाम ये था… क्या बात हुँना मकलाब? पापाजी कहा, छे मिर्की वाचाते… जब जरे. ओओ. वो तो आप हैं जी हाँ मैं हूँ यह वो ही है खान बाकिर खानी यह वो ही है वो कल जो रखासों के खैर खा बनकर जमाल अदीन खानी से उलग गया था आज शहजादी महरंगेश का तलबदार बनकर आया है हाँ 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 एक शरीफ लड़की को रखासा कहना बस्तानीजी है अच्छा तोड़ी दर के लिए खामुझ परेकता हूं और आपका कहा जाता है वगजाय मत करो मुझे शहजादी के हज़ूर में पेश कर दो दिल ह कि शौक से मगर यहां जो भी अंदर जाता है जिन्देगी दर्वाजे के बार ही छोड़ जाता है वो इंताह की परवा क्या करेगा जिसने प्तदा की परवा नहीं तो चलो ले चलो इन्हे बदर भीया बदर भीया यहां सब लोग खामश यह भी खामश वो भी खामश खामश बादर भाम बुलाई सा हो च्राइच यह ब्यादब जादर कहां से पइदा हो गया खामश जिन्दगी से दगा करने वाले नौजवान यहां के ऐलानों का नौन से वाकिफ हो सिर्फ इतना ही जानता हूँ कि यही वह राशता है जो मेरी मन्सर को जाता है और मेरी मन्सर? महरंगेस हमारी शิदादी महरंगेस को حاصل करने के लिए तुम्हें पहले उन तीन सवालों का जवाब देना होगा जिने शेदादी महतरमा फुद बेयान फरमाएं मुझे दिलो जान से मन्जूर है और अगर खुश नसीबी से तुमने सही जवाब दे दिया तो फिर इसके बाद शेदादी महरंगेज अपना एक रक्स दिखाएंगी जिसमें उनकी जिन्दगी का राज पुशीदा है और अगर तुम्हारे नसीब ने साथ दिया और तुमने सवाल पा लिया तो उसका जवाब भी तुम्हें देना होगा मुझे अपनी तक्दीर से ज़्यादा शेहदादी महरंगेज पे नाज अक्सर नाजवाले बेनयाज होते हैं बादब हुज़ूर शेहदादी महरंगेज तश्रीफ ला रही है बादब महरंगेज तुम सच मुछ हैरत अंगेज हो अगर को आ रही है इहाँ खमोशिं शेहदादी साहबा सवाल करती है जोर से सुनो बदनसीब बदनसीब क्या तुम बतासकते हो कौन है वो जो मौत की गोध में बैटकर शेहनय सुना करता है जो शेहरत के शीशे से सेहर के घूद पीता है और हस्ते हुए जीता है एक शक्की शहर क्या तुम बता सकते हो कौन है वो जिसके चेहरे दो है सीले में दिल एक और वो भी सिया रंका दूद पीकर पलता है और साफ की तरह ड़सता है एक खुदगर्ज इंसान है तीसरा सवाल ये है के जलता सिराख है रोशनी नहीं सास है आवाज नहीं दिल है थरकन नहीं आँख है नजर नहीं जो सब कुछ है मगर कुछ भी नहीं महरंगे हमें तुमारी खुशनसीबी पर नाज अब हुदूर शहदादी का एबा अपना वो सवाल रक्स की सूरत में पेश करती घुमारी बाहरादी का छुमारी ऊबाखे श्रुशनसीबी सास भी नहीं सास भी नहीं करएंग ऩ। क्या क्या कहना चाहती? इशारा उनको फूल जैसे मालू होता फूल क्या फूल कर दोई कर दोई कारी कर दोई अच्टagen. कर दो जो. कूल, कूल सकारी कि अच्टagen. कर दो कर दो कर दो कर दो नाच देखने के बाद अगर तुमने नाच में चुपे हुए सवाल को पा लिया हो तो बताओ कुल भा सनोबर चेकर शहजादी साहब आप पूछती है के कुल ने सनोबर के साथ क्या किया हम तुमारी अकल मंदी पे तुमें शाबाशे देते हैं मरहबा हम भी मुबालग वाद देते हैं ख्याबाश ख्यादी साहब खुद अपने दस्ते मुबालिक से खाल डालेंगी थादी साहब थादी कि पन्सकापन एफ कॉआश हम उन्सकी चाहाद हम वर्या हम शादी हम उन्सकापन हम ऐफ खवगोष हम यह दरबार हा बदर शहसादी के गयाले का जासी का बढ़ा दोगा खामज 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 शहसा हमएस फिर का हुष बढ़ी अच्छा बढ़ी खामज अपरी खामज शाम कर काम कर तमाम कर महरम दी अपने नाखनों से इसे चल नी करते खुन, खुन महरंगे, अबरीज के नाम पर खुन महरंगे, इसका खुना करते इसका खुन करता महरंगे, महरंगे, ये क्या कर रही हो? अबतमीर, ये क्या बेद्वी कर रहे हो? अप्री जान बचा रहा था, जिवारा खुन कर देना चाहती थी बेद्वी की सदाश जानते हो, हुदूर शेजादी साहबाज इससरासर इल्जाम है इनके पाउ तले आज तक जूटी नहीं आई, वो किसी इनसान का फून क्या करेंगे? शेदे होश में नहीं है, तुमने तोहीन की है नजरे ही नहीं, तुमने हज़ूर शेजादी साहबापा हाथ उठाया है खुदा से जरो, क्यों हज़ूर, ये बागी है ना? हाँ, ये बागी है इसे कफ़तार कर लो, इसे नान मेडाल दो, अजर लोसे नहींगेस, ये जिए सुम तुम मेरी तुशवलो तुम्हाराख उन बिकूल सफेद ने क्लाब खामाश अफसूद बेर आफ कि अवी पार लो, खामाश धुम्हाराख उनलो भी मेरी तुम्हाराख ये लोग भी शादी करने आये थे, आप भी बारात में शरीक हो जाईए नसीब ने तुम से भी दगा किया नसीब मेरा नसीब तो महरें गेज हम भी सब उसी तीर के जखमी है इस तो महरेंगेज नहीं, कहरेंगेज कहते हैं परेशान नहों दोस्त, हमारी तरह तुम भी इस घर को सब्साली समझे परेशानी तो सिर्फ ये है कि वापसी का रास्ता देखते देखते मेरी मा की नज़र पत्तर हो जाईए मा रब लालमी, मेरे लगते जिगर को हर मसीबत से बचाना उसकी रहनमाई करना उसकी हर मुश्किल को तू आसान करना आरे इसे डिम्हें मत्तिना जाल जाएकी लालमी, और अरे जालमी 不是 अ हुँ, फटाई बाली! हुँआ बाली! दिलाराम, कोई जान बचाने का रास्ता निकालो! शहजादे की पीछे चलो! वो जो चोर दर्वाजा हमने देखा है ना, उससे शहजादे को छुडाने में असानी रहेगी! आसानी रहेगी? जरा सोच लो! मैं तो शहजादे पर कुरवान हुने को तयार हूँ! है? क्या कहा? नमक हलाल तो मैं हूँ, नमक तुम हलाल कर रही हो? इस सभी तुम्हे शर्म नहीं आती? शर्म नहीं आती? शर्म आ गई शर्म! चर्व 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 आयें? लड़की? लड़की वहां कांसे आई? अबी तुमाने देखी थी? कहां की निकिल थी? नखरे करणी है अँढ़, भी हाँ आज़ें, वाने दो! देखो बैym, सकते नो खोडह ने हाती गदा है ना ब likenधै नीगदा यह सिर्फ हात कुपस कख्माले हे हे! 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 अरे? जावी तरह इवारत से लोखो? अच्छा जाए एक जो तीर! हे! हाँ! क्या गिला? तीम कहने ले तुम तीन अंदे हो! ला उपर! लड़की! हे? आहा लड़की! ते वाई! इसको मिर्के की विमारी हो गई है! अरे लड़की की अर्यम मा कहता हूं? मिर्की की विमारी हो गई! अरे वाई आज कर शहर में ये विमारी भैल गई ये बंकर दो तो जाएगी!! बंकर दो! अभे लेकी की आख छोगा! बंकर! मेरे क्या बृदी विमारी है! मैंने देखा वो बिशारे का पसाई का बखरा भी उसको मी मिलगी हो गई हाँ फिर ये हुआ ये हाँ एक उसने कुछने लर्की नी खाय दे रही है पस्मुज लर्की अंदार अंदार इसको में लर्की खाय दे रही है स्ब्साइब्बज घथि खाय मधेर स्श्जूर लर्की भार अरे मैं लड़की नहीं देखी होAsset, तुमने लड़की नहीं आदे बभार पार आपफ़ी तूरे दे बभार मैं रखमी ये खाय मधेर खाय और हम जैसे शुपाल को लड़की नजर आती है लड़की? इसने भी लड़की देखी अरे भाई दर्वाजा बंग कर लो आरे दर्वाजा बंग करता है भाई चाथी भाई यह वोते दर्वाजा बंग करो लड़की, लड़की तुमने कोई लड़की देखी? हाँ, हाँ, क्या तुमने भी कोई लड़की देखी है? तुमने लड़की देखी है, तभी तो हमारा ये हाल हुआ मैंने भी लड़की देखी, तो ये हाल हुआ बतन के राष्टे पे मेरा इंतिजा करना मुझे महल में सिरूरी काम है आप पतना रहे हैं बहुत अची बात है मेरे लिए गोड़ेगा इंतिजाम कर लेना सुनिये तो बागो बागो कर दो कर दो कर कभी तुम खाब में चुपके से आ जाते तो क्या होता कभी तुम खाब में चुपके से आ जाते तो क्या होता अगर सोते में किस मर जगा जाते तो क्या होता कभी तुम खाब में मेरी मजरों में अशकों का समाशा देखने वाले मेरी मजरों में अशकों का समाशा देखने वाले मेरी नजरों में खुद आकर समाशा देखने तो क्या होता मेरी नजरों में खुद आकर समाशा देखने तो क्या होता कभी तुम खाब में मेरी दुनिया कुल स्वेदेब दुनिया ने मिटाया है मेरी दुनिया कुल स्वेदेब दुनिया ने मिटाया है अगर तुम अपने हकों से मिटा जाते तो क्या होता अगर तुम अपने हकों से मिटा जाते तो क्या होता कभी तुम खाब में चुपते के आ जाते तो क्या होता कभी तुम खाब में मैं चानती है तुम तुम नहीं हो एक पहम मगर एक पल को रुक जाओ मेरा एक पैगाम नेती जाओ उनसे कह देना के जालिम ख्यालों में किसी के इस तरह आया नहीं करते तरे दर्बार बदर से बेवाफाई करने पर तफली ना हुई अब उसके तफ़र का मज़ाक उड़ाकर वो कमी पूरी कर रही हूँ बदर बदर तुम सच मुछ बदर हो या खुदा तूने मेरी सुन दी मगर बदर तुम यहाँ इस तरह बेधरत क्यों चले आई इसलेके बदर बड़ा बेखूफ नहीं नहीं ऐसा नगो मैं चानती हूँ कि मैं तुम्हारी मजरों से किर चुकी हूँ मगर तुमने मुझे अब तक नहीं पह्चा नहीं प्हटाना बदर बदकिस्मत महरंगेज को जरा करीब से देखो करीब से देखा बेवफाई का दूसा नाम महरंगेज है नहीं पहुआ लेक्षा मयलेट्टिक अबशूरत बला की तश्थीर महरंगेज है पढ़ लिया, उसने वाले वफा नहीं करते बदर, इसके दिल में वफा नहीं, उसके हुस्न में असर नहीं होता क्यों नहीं होता, औरत की तस्वीर के तो रुख होते कल देखा था, दूसरा आज देख रहे हो कल तक तुम जिसे अपनी तक्दीर समझते थे आज वो तुम्हें अपना नसीब समझती है अकर यकीन ना हो, तो सीने से दिल निकाल कर रख तो कल तक मैं समझती थे, मेरे पास जबान है, दिल नहीं मगर आज जाना, मेरे पास दिल की धरकन के सिवाब कुछ भी नहीं अब तुम जाओ, अब मैं फुरकत की आग में जलकर तक्दीर का लिखा पूरा करूँगी तेरी बेबसी तो कहती है, यकीन कर लूँ लेकिन मेरे तजर्बा कहता है इतबार ना करूँ गुल्बा सनोबर चेकर तूँ बतन वापस चला जाओ, ऐसी सजा ना दो मैंने कली को काटा समझा था, मेरी आखों का कसूर माफ कर दो जिनने तुम्हें शक की नजर से देखा, महरंगेस आज, आज इन आखोंने मुझे तुम्हारी मजबूरी की दास्ता सुना दी है अब तुम्हें बेवफा कहना, वफा की तोहीन है महरंगेस, यह क्या कर रही हूँ महरंगेस, क्या देखती हो, इसका खून पी जाओ, इसे हमेशा के लिए खतम करतो, इसका दल नकालो, जो मैं कहता हूँ वो करो महरंगेस, जो मैं कहता हूँ वो करो हुआ जो, जमाल, सुनाज, बजाओ, जमाल, जमाल मोटे मदारी, इस लक्त पर जलती है, जुन्दगी रही तो फिर मिलेंगे मेरे नसीब ने ये काम ला जवाब किया कि तुझे लाख हसीनों में से इंतखाब किया हैँ व्य जवादा तक अब मुझे मेरी मा के पास लेस्तो और मैं तुम्हारी निफारी मा शाविफिट कंो अपने बचन गुले pand जा रहा है कि अगर वतन गुलेể कर ऐco है बसलिक्uds वह गुले से ओश्वादर को ने तो यहीं है, महरंगैस के लिए ही दे जा रहा हूँ मैं? मेरे मौली साब कहते थे, नमक हलाल बनना बेवगूफी है दरशल मुहबत अकली की दिश्मन होती है ठीक कहती हो, तुम भी ठीक कहती हो, और मेरे मौली साब भी ठीक कहते थे कितने मुपश करने वाले हैं, सब उल्लू हैं, मैं कहता हूं उल्लू के पठ्ठे हैं, उल्लू के देब, हम दोनों को छोड़कर बाकर कि सब उल्लू हैं, चलो तुमने किसी को भागते हुए देखा? भागते हुए? हाँ वू वू लंबा सा एक्रायवर्ट मुझञा नियुकों समय खिखूर बांकर एक्रमिन प्रमिन गएबす सब्सक्राइब चल अच्छा हुआ, भाई साब गुलस्तान चले गए, ये सिपाई लोग गुलस्तान में रहे गए, और हम लोग रजियान जाएंगे, हाँ, चलो रजियान? हाँ, मैं मेरी माँ के गुल में जाकर बैठूँगा, माँ, मैं आ रहा हूँ बिचारे शजादे का क्या होगा? सुपुर्दे खुदा, तो तुम भी सुपुर्दे खुदा, संभालो अपने गदा हाँ, हाँ, अरे सुरो तो, अरे तुम की ख़वावती हो, अरे मेरे मौलवी साब को, मा, मा मैं फिर आउंगा, चल बैठूँगा क्या हुक्म है अबबा हुजूर्द? बेची, तेरे अबबा जान इबलीस की आँख सोते में भी खुली रहती, मैंने देखा, कि बदर गुलसनोबर का राजपाने के लिए गुलसता जा रहा है, जाओ, अपने अदाओं के तमाम तेर उस पर खप्न कर दो, जो काम अस्वत दाओला आए तक नहीं कर सका, अगर बदर हमारा हो गया, तो जरूर हो जाए, कैसी अब बजा, बड़ी, मेरे करीब आफ़, कर दो, कैसी अब आपने एमारा हो जाई आप पर राए, कैसी अबदर हो जाए, ऑर राए, तैका जा याए, आप तो, मेरे का कर दो, जाए, जाए, वाए, राए, तो. सलाव मेरी में तिरे दामन को फर दोंगे वफाओं से अदाओं से सलाव मेरी में तिरे दामन को फर दोंगे वफाओं से हदाओं से, मुलाता है तुछे दुर्पास किसमे दिल दियाओं से, चला मेरी में दिल ले, तेरे दामन को घड़ धूंगी, वो थाओं से, हदाओं से लिथा नजले, मिला नजले, नशाचाए मुहात सिसा, सही एका नहो और मान रही जाए मुहात सिसा, नरक निम्ञा मुकर नजले, अधाओं से, वखा करिने ये मौसम हा ख़दाओं का कोई रंगी ख़दान ने जवाने मचे नहीं सब्सकी महाबत की ख़दाओं से चला मेरी में फिल में तेरे दामन को फर दूंगी पुखाओं से या दाओं से लोग इनको फिल दूंगी झार आओं सेरी म्मौन फिल ने जुके उंड ज़ने ख़दाओं मैं तेरे दिल में बैठी हूँ अगर जो इस दिल से हैं वही दोजब की राते हैं अगर तेरी सुनेगा तू बचा लूँगी खताओं से चला मेरी नह दिल में तेरी दामन को भर दूँगी वखामों से अदाओं से मुझकर रह गया हूँ मैं न मंदल है न रचता है यह कैसी दिल की तुसमत है उजड़ता है लबसता है समझ में कुछ नहीं आता किदर जाओं कहा जाओं अधेर आचा गया या रच कहीं ठोकर नखा जाओं कहीं जिंदगी ले चल मुझे घम के किदामों ते चलाओं मेरी महिल में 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 चली दामन को भर दोंगी पफाओं से हदाओं से चलाओं मेरी महिल में चलाओं मेरी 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 मे वाताज नहीं तो फिर इस जाल से निकल भी न सकोगे वो कौन सा उगदा है जो वा होने हुश सकता हिमत करे इंसान तो क्या होने हुश सकता क्या मैं आज़ाद हो सकता हूँ जरूर, नेकी, तुम मेरे मामने में दखन न दो नेकी अपने परविर्दिगार की कनीज है मैं तेरे लिए नहीं इस नेक इंसान को सीधे रास्ते पर लाने के लिए अपने मालिक के हुक्म से आई हूँ देखते हूँ, यह कैसे आज़ाद होता है बदर, उसे याद करो जिसके प्यार में फरेब नहीं जिसके महबत पे दाख है या खुदा वो तो हमेशा तुमारे साथ है वो भी यही चाहा है के तू उसे याद कर जिसकी दौाओं से लोही की जंजीरे रेशन के डोरिया बन सकती है महरंगेज चिराग और सूरज को एकी नजर से न देखो बदर उसे याद करो जो तुमारी बेडियों को कच्छी सूथ की तरह तोर सकती है यह तापत सिर्फ दौलत में है दौलत इंसान की चोकर में पलती है हकूमत में है हकूमत सिर्फ खुदा की है मेरी महबत के इतरार में तेरी महबत हुची है मगे मेरी महबद तो तुम्हारी महबद फानी है बदर उस गैर फानी महबद का तसवर करो जिसका खुदा के बाद पहला दर्जा है नहीं बदर नहीं उसका नाम लो जिसके कदमों में तुम्हारी जन्नत है नहीं बदर नहीं इसका खयाल करो, जिसके साय से हर बड़ी दूर भागती है नहीं बज़ा नहीं उसे याद करो, जो अपनी बुलंद और पाकीजा मुहपत के लिए मलीकल मौत के गिरबान भी पकड़ लेती है माँ, परवर्दिगार, बच्चा मेरा है, अमानत तेरी है अपनी अमानत की आप ही हिफाज़त करना है माँ, मेरे मानिक, मेरे बच्चे की मुश्किलाद को आसान करने उसकी राहों के काटे फूल बन जाए माँ जब मा के हाथ दुआ के लिए उखते हैं तो अलाद पर चूखता हुआ आसमान भी थमजाता है मा को कभी न पूल मा को कभी न पूल मेरे रच्चे के सबकाते बन जाएंगे फूल मा को कभी न पूल मा को कभी न बूल मा को कभी न पूल पेत यही है सचाना था और प्यार है जूटे मा के दिल पे ठेस लगे जब दिल बेखे का तूटे मा के दिल पे ठेस लगे जब दिल बेखे हाँ तूटे किसके लब से दुआ जो निकले मालिक को है कभूल मा को कभी न पूल मा को कभी न बूल मा का नाम जो लब पद आये दूबती कश्टी पार लगाये मा का नाम जो लब कर आये दूबती कश्टी पार लगाये पार लगाये कारी की में ख़रे हु जाना किसके कदम की दूल मा को कभी न पूल मा को कभी न बूल आये अरे बड़ भीवड़ ऐखुण व松 Common वर बूल अरे वह को आ है अहाए अरे अरे वर देर पीछे मुर्मुर के क्या देखिर हो हमारी तरव देख को शाजादे पूछो तो सही, आखिर हम यहां तक कैसे पहुंचे अच्छा वा, तुम लोग यहां कर रुख गए आपका मतलब? यह जादू नगरी है बड़विया, मेरे मौली साब कहते थे के बेटा, महबत काला जादू है, काला जादू मुझे तो बहुत भूख लगी है लो, इसको जंगल में भूख लगी है कोई बात नी, कोई घासवाद काटकी छिलाएंगे कुठिया, सामिय अली कुठिया में जाके सवाल करता हूँ सामिय कहाँ? कुठिया में जो नहीं आती अशिए जादे, अल्ला तीरी हालत पर रहम करे मैं अभी जाके पूछता हूँ कोई अंदर है, अरे मैंने कहाँ कोई अंदर है हाँ, अच्छी बात है, अच्छी बात है परदा कर लो, परदा कर लो, नमा घलाल अंदर आ रहा है हुआ हुआ है अंदा वो धिनों आंदा नहीं खे आज अंदा घाए भोडवड़ा है भोड़ तोड़ीं गाँगा है अजे श्रूद रिख है संसेें काला काले सीटूद़ीं हाँ हाँ आजादी महादार हाँ हाँ अर्य अर्य भॉपरी मौली साप तो कहते हैं कि अंडे में से मुर्जी बदा गोगरा निकलती इसमें से आद भी निकला आप कौन हैं? मैं जीन हूँ तुम मुझे आज ही पता चला कि जीन अंडे में रहते हैं पता तो तब चलेगा जब मैं तुझे लुकमा बना हुआ अरे वारे वावा मैंने तुझे आजाद किया और तुम मुझे को खा जाएगा वारे वाज जिन बड़ा च्छ जिने हाँ मैंने कसम खाई थी कि अगर मैं तेरवी सदी में आजाद हुआ अपने मौसिन को निगर जाऊँगा मेरे भाई अभी तो मैं को आ रहा हूँ मरने के लिए सयार हो जाऊ इतनी जल्दी क्या है मैंने तीन आर्ज में पूरी करने का अपने आखा को कौल दिया है जल्दी अपनी आर्ज बता कोई परी से मेल मुलाकात है हाँ सब तरियों से तो फिर मेरी एक शादी करा दो एक परी से मैं जीन हूँ, नाई नहीं यह तो दिखता है वाई तुम जीने हम सुनिये तुमारी कोई लड़की है निलंपरी मेरी शादी करा दो याने तुम अपना दामाद मुझे बना लो तुम से उसके शादी हो चुकी है तेरी दो निलंपरी हो चुकी है कब पुमी एक पुमी कहा पुमी कैसे पुमी काय कुछ भूलते हो यह तो सरादत धोका है परेव है जगा है मैरे मॉनी सब बना लो रोते थे यह आदम जाथ तेरी जर अदों के बाद अच्छा सवारी जूर, मैं अभी आती हूँ अपनी तिसरी आर्दू बताओ अरे, कहीं जो मुझी बात नहीं बता सकता अवो जे रवाण क्या करें यहाँ, कितनी तेर लगा दी अच्छा, अकेले के लिए अपनी तोन भर रहे हो मृशियास, यहाँ경, हजै कुई हो आजै Visi यह कौण? तुम्हानी दीवी है? अजी radioactive नहीं तो यह तो पारीों से शाधी करना च्याता सा यह? यह तो दामत बनना ह्हुआता सा अच्छा, तुझे शर्म ना आ री, बेवफा के ही के, क्यादर मर गे थी, मेरी स्थाटी पर मोंग दलने के लिए मेरी चौत लाना चाहते हो, अगर सुझे मेरी जरूरत नहीं है, तो में जहर खासर मर जाँगे, मैं खोयम खूच कर अपनी जान दे दूगी, बोलो, बोलो, ब मैं देने सो, मैं नहीं मान पकिल, मैं अंडे में था, जूट, बिलकुल जूट, नहीं यह सच कहता है, मैं अपनी आखों से देखा, वह अंडे में से निकला, यह गैर मुक्रिक है, इतना छोटा अंडा और इतना लंब ठरंगा जिंग, इसमें समा के से सकता है, अपने को न देखो, मैं जीन हूँ, और जीन कभी जूट ही बोलते, मगर इस वोगत तो तुम सरासर जूट बोल रहे हैं, अगर तुम सच्चे हो, तो फिर से इस अंडे में समा कर दिखाओ, आदम साब, तुम मेरी बात का यकिन नहीं करते, अच्छा, मैं फिर अंडे में समाता हूँ, तुम सुपहद तरह से कुलहा मारके आँकों से देख लेना, अज़-अ आय, इह, और अभर, क्या होगे तुमें, और जी, जलो नए, आज़-छो, ह।हर थो साखयो, कुछ यहा ह। कुछ खाते जाएं कुछ मदलो यहां पर यांगी हाट तो यहां जिन परी यह जो लो खो ठेर ठेरो वादा पूम बड़ो है शिपाइयो चल दियाओ अपने बाद्चाह की जान बचाओ तुमारे चैन्चाह की जान खत्रे में शिपाइयो चल दियाओ वादाँ की जाओो, पाला, पुछ मैंजा, जएना, जाँछाएं जाँछाम Holy कि यहाँछाइयो जाँछाँ वाला, सक्गाम कि आ ढुछाव bezफ together कर दो, आपते हो। करि दो भ्रहा हुआड़ता हम एक वप एकता है कर दो एकता कर दो讲ी • में एकत टूज़ता है chi एकता है एकता है आ कि लिसले है एकता है वा, बाल बाल के लिए एकता है खुदा कर लाख लाख शुक्र कि हम ठीक वक्त पर आप पहुंचे आ लिजा हुजूर्थ तो शिकार के पीछे इस तेजी से चले आए कि हम आपका साथी न दे सके जब कि मैं शिकार का पीछा कर रहा था अचानक इन जंगियों ने मुझ पर हमला किया अगर ये बहद्र नौजमान मेरी मदद को ना आता तो तो तुमारा शेहन शाह सनोबर कब से इस दुनिया से कूछ कर गया होता सनोबर? क्या आप ये गुलिस्तान की शेहन मेरे पास खुदा का दिया सब कुछ है सिर्फ यही आर्जू है पता चल जाए गुल ने शाह सनोबर से क्या किया? नौजवान ये जल्म ना करो कुछ और मांग लो इस सवाल का अंजाम बहुत पुरा है आप ये क्या कह रहे हैं? मैंने ये कसम खा रखी है कि जिस पर भी ये राज जाहिर करूँगा क्यमत में उसकी जान ले लूँगा और मैं भी ये ही कसम खा कर निकला हूँ कि गुल्बा सनोबर चेकर्ट का राज हर कीमत पे जान कर रहूँगा अगर तुम्हारा इरादा इतना ही पुखता है तो फिर मैं भी मजबूर हूँ चलो मेरे साथ से पत्थर का दिल और खामोश नजरों से तुम्हे सब कुछ देखना होगा क्या? राज गुल्बा ने सनोबर से क्या किया आप इतनान रखिए मेरा दिल और मेरी नजरे दोनों मेरे कब्जे में इस कुट्टे को देखो दोस्ती के बारे में मेरा ये तजुर्बा है ये हैवान इनसान से कहीं लाख कदम आगे आपने बजा फर्माए इसने वो काम किया है जो एक नंगी तलवार किया करती इसने वफा के नाम को मिटने से बचा लिया और ये चार जंगी है जो मेरे कैबी है लो मेरे कैबी है लो मेरे कैबी करते इसेन और लूटी हैं ये दिल बहुत वरीब है नसीब से मैं क्या कहूं नसीब तो नसीब है अगर मेरी सुने जराँ तो रोके उन से ये कहूं अगर मेरी सुने जराँ तो रोके उन से ये कहूं सता रहे हो क्यों से जो मोत के परीब है इसेन और लूटी में ले दिल बहुत वरीब है नसीब से मैं क्या कहूं नसीब तो नसीब है जो तिल में रहके जल पुझे वो दावे गुंधी क्या कहे जो दिल में रहके जल पुझे वो दावे गुंधी क्या कहे जो खुच का पेल खर सके वो जखमती अजीब है इसेन और लूटी है ये दिल बहुत वरीब है नसीब से मैं क्या कहूं नसीब तो नसीब है इसेन और लूटी है मैं जान गया हूं कि तुम महरंगेश को जानते हो लेकिन ये उसकी हमशकल बहन गुल है जिसने सनोवर के सुफधी पे एक सिया दाग लगा के छोड़ दिया वो सर जिसको सिजदा किया जाता था गुल ने उस पे खाग डालके मुझे हमेशा के लिए जलील कर दिया नहीं मेरे सरसाज ऐसा न कहीं करने दो मुझे दिखाना दो मुझे वो स्याही जो तुमने सनोवर की पेशानी पे मल दी है खुबसूरत बला बहुत ही हसीन नागन ये तुमारे आसूं सिर्फ टामन भिगो सकते हैं पत्थर में राह करने वाले मोती बासमत आउरत की आसूं होते हैं जिन से तुमारे आके खाली हैं तो क्या ये ये आसूं भी नहीं भाय सकती इसलिए कि मैंने इसे चाहा और निबाह का बादा किया मैं इसका परस्तार था ये गुल मेरे लिए खुदा की एक बहुत बड़ी महरबानी थी मगर रात किसी आचादर में ये खुद को मुझ से छुपा कर कहीं चली जाया करती थी कहां? कहां जाया करती थी ये मुझे इस वफादार ने बताया एक रात जब यार वफादार ने से जाते हुए देखा भोका मैंने उस फुप्शुगत चोर का पीछा किया जो सनोबर को लूट कर खुद को लुटाने जा रहा था करता है करता है करता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करदा है कर सक्षब है यह झाल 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 तो एक ही वार में गुल को हमेशा के लिए कबरस्तान में सुला देता मगर मेरी गैरत ने मुझसे कहा कि इसके लिए बजाए मौत के कोई ऐसी सजा तजवीज करनी चाहिए अगर ये मरना चाहे तो मर भी न सके और अगर जीना चाहे तो जिना चाहे तो जिन्दगी लानत बनकर इसके मूपे हमेशा थूकती रहे इसलिए मैंने इस हसी गुल के लिए ये खूपसूरत सजा तजवीज किया है जो तुमने अभी देखी अफसूस दूसरा अफसूस तो ये होगा, जब कि वादे के मुताबिक एस रास के कीमत में तुम्हे अपने जान देनी होगा गयरत का तकाता तो यही है कि रास के बाद सुनने वाली की जान ले ली जाए, लेकिन ये रास अब अधूरा अधूरा? कैसे? वो जंगी सरदार का क्या हुआ वो कहां गया क्यों गया ये सब कुछ तुम्हें खुच भी नहीं जानता इसलिए तो ये राद धूरा जिसे कुछ मैं जानता हू बता दो मेरे मौसिन मेरे इंतकाम के आग बस उसी के खून से सर्थ होगी मुझे पहसान करो एक शर्थ पर बता सकता हू वो शर्थ गुल को हमेशक लिए रहा कर दिया जाए सूरज अपनी तपिश छोड़ सकता है आग जलाने से इंकार कर सकती है ये मुम्किन है मगर मैं गुल को रहा कर दूँ ये ना मुम्किन है तो फिर मैं भी मजबूर हू बहदर वफदार किसके पाँ पर जुक रहा है इसके साए से भी दूर रहो अगर मुझके नहीं तो अपने इस वफदार कुटे की जबान पर इतबार कीजिए जो चीक कर कह रहा है कि गुल वो अरत है इसका दिल आस्मान की तरह साफ और दामन शर्णम की तरह पाक अगर इसका दिल पाक हा तो पर जंगियों के पास क्यों गई बहन क्या आप मुझे बता सकती है वो क्या मजबूरी थी जिसने आपको ऐसे अजीब औ गरीब हरकत करने पर मजबूर कर दिया मुझे इसके सिवा कुछ याद नहीं जब मेरे हवास दरुस्त हुए तो मैंने अपनी आखा पर तुश्मन का हाथ उड़ते दिखा और फिर और फिर आप बेताब होकर बेहोश होगें जाने दो मेरे मुहसिन ये तुमें भी बेहोश कर देगी किस कदर खुबसूर्थी से अपने गुनाह को चिपा रही है मैं किसम खा सकता हूँ क्या आपकी बेगम आज तक पाक बाज है दरसल वे जादूगर के जादू का शिकार हो गई जादू? कौन है वे जादूगर? आसुफ दौला वजीर कोहस्तान? उसने महरंगेज को भी अपने नापाक जादू के असर से एक कट पुतली बनाया जैसे गुल ने आपकी जान लेने के लिए हाथ बढ़ाए वैसे ही महरंगेज ने मेरा अकला दबाने के लिए हाथ बढ़ाए जैसे गुल भिहोश हो गई वैसे ही महरंगेस भी होशो कर गिल पड़ी क्योंकि सच्ची महबबत जादू पर भी फत्र पाती है लेकिन मुझे कैसे यकीन हो मेरे इन आखोंने आदन को जादू करते देखा इत्पार कीजिए गुल की जुकी गर्दन इसके वफदारी की कसम खा रही है गुल मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है मैं तुम्हारदा मुझेम हूं गुल मैं तुम्हार गुनहगार हूं ऐसा न कहीं आप मेरी दुनिया के खुदा है और खुदा से कभी खलती मेनी होटे मैं स्रंग्जियों के चाबुख सै सकती ही, मगर आपकी परिशानी नहीं देख सकती है शायद ये दो पाक दिलों का इमतहान था गुजरूए कल को भूल कर आने वले कल की सोची अहां तो कहिए, मैं क्या खुद कर सकता हूँ सबस्पहले अपने हातों से गुल को रहा कर दीजी इन से बढ़कर गुल की पाक दानी का और क्या स्थबूत मिल सकता अब मैं मुस्कराते हुए कोरिस्तान जाओंगा मेरे अजीज, मैं भी तुमारे साथ चलूँगा नहीं, मेरा केले जाना ही जरूरी है, आप बस, अच्छत, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज समझाए नहीं जाते, कहीं ऐसीरे भी आतू है, जो आखों में नहीं आते कईत चूट जाते हैं, सदा तक भी नहीं आते कईत चूट जाते हैं, सदा तक भी नहीं आते हजारों जएद ऐसे हैं, कटक दिन की नहीं जाते कटक जिन की नहीं जाते बहुत से जख्म एते हैं, जो दिखलाए नहीं जाते बहुत से राज खैशे हैं, जो समझाए नहीं जाते कई ऐसे भी आसू हैं, जो आंकों में नहीं आते कोई महफिर हो दुनिया के, वही है जो कितन हाई कोई महफिर हो दुनिया के, वही है जो कितन हाई नजाने याद क्या आया हमारी आख भर आई ये कैसे गीत है एदिन जो गाए भी नहीं जाते बहुत से लाज ऐसे हैं, जो समझाए नहीं जाते कहीं ऐसे अभी आसू हैं, जो आंकों में नहीं आते नूर चश्म, पूपसूरत साथ से दिल सो तीशे नहीं, दिलकश नगमा निकला करता है कौन सी ऐसी निमत है जो तुमें हासल नहीं, फिर भी ये बेचैनी से जब से गुल जुदा हुई है, ऐसा मैसूस होता है, जैसे रूह और जिसम में जुदाई पैदा हो गई है गुल गुल गुल, लाक वार समझाया, गुल के ख्याल को दिल दिमाग से दूर कर दो मुम्किन था इस ख्याल को दूर कर देती, मगर अब तो बदर ने, मेरी टूबती हुई कष्टी को बचाने के कसम खाई है, मेरी दूआ है, खुदा उससे काम्याब करें ओ, अब क्या काम्याब होगा, जो मौत का मेमान होने जो है ऐसा न कहीं, नहीं तो मैं मर जाओंगी याद रखो, तुम मेरी मर्दी के बगार मर भी नहीं तक की तुमारी मौत भी मेरी उलाम तुम मुझ पर एक ऐसान कीजिए इस रोज-रोज के मरने से एतिमार ही डाली महरंगे, बदर की काम्याबी मेरी नाकामी है इसलिए तुम बदर को हमेशा के लिए भूल जाओ और याद रहे जिंदकी तुमारी है और मर्दी मेरी है मर्दी मेरी है मर्दी मेरी है माथ फिर तुमें खीच लाई मत वापस आने के लिए जैसा शेर दिल जादी के गंगन है गर्दन उतरने के बाद ये भी उतर जाएंगे अब अगर कोई भी आए तो दर्वाजन नहीं खुलेगा ले छे लो इने बड़ी लंबी उमर पाई है तुमने गुलस्ता जाके आ भी गए सिर्फ इतना ही नहीं खुदा की महरबानी से मैंने गुलस्नोबर का राज भी पालिया बताओ वो राज क्या है जिसका सवाल है जवाब भी वही सुनेगा बेवकूफ अब वो कभी जिन्दगी में तुमारे सामने नहीं आ सकती क्या तुम जानते नहीं कि वो सांस भी मेरे हुकम से लेती है तेरी हुकमत को मैं खुब समझ चुका हूँ और इसलिए यहां वापस आया हूँ ताकिक मासूम और पाक दिल औरत को तेरे पंजे से छुड़ा सबूए बिमका आंदी के सामने दीवार बनेगा दीवार बनेगा नहीं दीवार बन जा है जमाल जमाल जिरा तो ये दीवार चंग में कर दो इसका सीना हेलो इस तलवार की नौक मेरे सीने की बजाए पहले उस चीज को जखमी कर देगी जो मेरे पास महरंगेश की अमानत है क्या है मोती और फूल दो मोती और फूल ये वो सबूत है जिसे महरंगेश भी समझ जाएगी और तू तो समझ ही गया है जमाल अब इसका जिन्दा रहना हमारी मौत है इसे कदम कर डालो इसे माल डालो कर देमारी माल कर एल, कर देमारी मौत है कर पूल कर दोज से गारां कर देहां कर देमारे कर देमारे मैं हरंगेज, मैं आ गया हूँ किसके हुकम से यह आई हूँ जिसके हुकम से आसमान बगार सुतून के खड़ा है मैंने तुम्हारा एक एक लख सुन लिया है यही तो बहुत बुरा किया तुम्हें आसथ, तुमने मुझे यकीन दिलाया था कि अगर मैं अपनी बहन गुल को बचाना चाहती हूँ जो एक जादुगर के कब्दे में है तो मुझे तुम्हार हर इशारे पर चलना होगा यह महेज एक तुम्हारा धोका था सरासर बनावट थी मैं अभी वही कहता हूँ मैं उसे मार सकता हूँ मैं उसे हलाग कर दूगा तुम बक्ते हो महरंगेश जो जादु आप पर चल चुका है उसी जादु में गुल भी जखड़ी हुई थी सनोबर अपनी जगे परेशान और गुल बाग दिल होते होए भी कोड़े घानी मैंने दास्तान सुहन और फॉरण आपके तस्वीरागों के सामने आगए मैं समझ किया ये एक आदमी के हरकफ हो सकती तुम तो आजाद उचकी अब मैं आपको भी आजाद करूँ महरंगेश जमाल को खुम दो कि वह बदर को टतल कर डाले हुकम दो जमाल मैं हुकम देती हुँँ बदर को खतीम कर दो महरंगेश कतल कर दो महरंगेश चालन बाखिरखान आप ये क्या कर रहे हैं बेवकूफ, तुने शाहि सल्टनत की ताउहिं की है। ताउहिं आपके विश्मन करे, मैं तो आपके सल्टनत की है। हुजूर मैं ये कहने आया था के बाशा सनोबर तश्रीफ लाए है। सनोबर? कहा है वो? हुजूर वो आपके सिपाईयों से बाहर दिल लगी कर रहे हैं वो सिपाई अंदर आने थे तो आए ना गिफ्तार कर लो इसे और मेरे इशारे पर दूनों को खतम कर दो हुजूर ये कौन सा इंसाफ है दो आदमे को एक सा खत्स करना ये अच्छी बात नहीं हम लोग बहुत गहरे दोस्त हैं और मखलार कभी जूट नहीं बोलता शहजादी साबा कुछ बोलिये हमारी जान बचाईये अरे आप कुछ नहीं बोलती आई ये शहजादी साब कुछ नहीं बोलती से लगा कुछने, तरे वपर ये वी कुछने बूलता! तयार! तयार! सुपयो! मुकाबर करुंका! सुपयो! पदमाश, तुपनी आसानी से काम्याब नहीं होता क्या! मैंने तुझे अची तरह पहचान दिया है! तुवही है जितने मेरी महभूबा गुल को जादू से मताजिर कर रखा था! महरंगे! ये मेरा शिकार! इसे मुप पच्छूर्ड! बिस्टर कर दोवा। श्रूच से अलगे! सुप बिस्टर कर कर क्या! सुप बिस्टर कर र문! अवोचाद बिस्टर कर कीçarि मार्याren! सुपाद बिस्टर कर दो कर लेextурे picnic! हुआ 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 है यूएंग थैले यूज बेड़ेखे टामे जया है जया है जया है, जया जाज़ झाले कर रहा है तेले ऑने जया है हुआ हुआ फटेोंम हां इब हां long मेरे आका, अब सो तेरा ही आसरा है मेरे मालिक, अनमद, अनमद मेरे आका आसिफ, मुझत कर अरग्मावने से पहले, अपने एहद को याद कर, अपने खते घुलामी को देख, रहम, मेरे मालिक मैं रहीम और करेम नहीं हूँ आसिफ, तू अपने मक्सद में काम्याब नहीं रहा, अब ताक्यामत, तोज़त की आँग में जलता रहेगा आसिफ पेवपू, इपलीज को भी दोका देना चाहता है अपने में जलता चाहता है में जलता चाहता है में जलता चाहता है या खुदा, महरंगेज को क्या हो गया है में जलता चाहता है में जलता चाहता है मैं कर दो कर दो दोता है गुल, मेरी प्यारी हम्शीरा गुल, तुम सलामत हो, या खुदा तेरा आहसान है गुल, महरंगेश कहा हो तुम? कहा हो तुम? मात खाने के बाद उसे शरम आ गई, आज वो तेरे सामने नहीं आएगी नेकी, अज क्यों आए? जब कोई मायूस हो जाता है, तो नेकी मंजिल का चराव बनकर उसे नहीं तफ बुलाती है अबलीज किसी का सहारा नहीं चाहता आने वाले कल को मेरी आप से देख, आदम के उलाद कदम कदम बढ़ती हुई मेरी तरफा रही जब कोई भी खुदा का नेक दिल बन्दा, मेरा गुलाम बन जाता है तो मेरी जिन्दगी एक हजार बरस और बढ़ जाती है इसलिए इबलीज का मात नहीं आती है जब कोई तेरे जाल से छूट जाता है, तो मेरी जिन्दगी एक लाख बरस और बढ़ जाती है इसलिए मेरी जिन्दगी हमेशा की जिन्दगी है इस सब कहने की बाते हैं पूच अपने परवर्दिगार से, जिसके दिल में मैं काटे की तरह चुप रहा हूँ यही जन्नत से नकालने का बदला है, जो मैं उसे दे रहा अगर तेरे पास आकल हो, तो समयने की कोशिश करें भी खुदा से लो जो तेरी जाके सुभो शाम लगे तो फिर कभी तुझे अच्छा न कोई काम लगे वो काम कर, जो प्यारा तुझे मुदाम लगे यहां भी काम लगे, और वहां भी काम लगे खुदा की याद में कोडी लगे, न दाम लगे जीती रहो पेटी जीती रहो पेटी, बदस, यह सब क्या माजरा है यह बड़ी लंबी दाश थाना अबबाजान इस सब तो शाहे महमानों का इस तकबाल लाजम है शाहजादा सनोबर मलिका एक गुल शाहजादा सनोबर खुशाम दीद, खुशाम दीद मैंने सुना था के जहां कि बला यह सब बरकत आपके बदर की जिसके बहदरी ने हमारे दिलों से नक्ष़दूई मिटा दिया है हाँ अरे वारे वाहा शाहजादा हुदूर ने किया और मैंने तो सिर्फ जख मारी है जख आप तो जानते है हुदूर यह मेरा वफादार गदा मुझे कितना प्यारा है लेकिन यह धिलाराम करती है किसे निकाल दो क्योंकि एक घर में दो गदे नहीं रह सकते और मेरे मौली ताब यही कहा करते है बेटा एक तलवार में दो मियान नहीं रह सकती लाहल विला खुवद तुम तो मुहावरे का भी खून कर रहे है कहावत तो यह है कि एक म्यान में दो तलवारे नहीं रह सकती यह तो ठीक है तरटा इसको एक म्यान में दो तलवारे नहीं रह सकती दो तलवारे में एक म्यान नहीं रह सकती एक गदे में दो तलवार नहीं रह सकती झाल झाल